Welcome and good evening all. आज हम इस लेक्चर के माध्यम से जेरंड और PARTICIPLES के बारे में देखेंगे। जेरंड और, और PARTICIPLES का यूज भी समझेंगे, कहाँ कहाँ यूज करते हैं। शुरू करने से पहले थोड़ा सा पीछे जा रहा हूँ। हमने देखा था पीछे के वीडियो में नॉन-फाइनाइट वर्ब्स के अंतर्गत तीन तरह के काइंड्स होते हैं, क्लासिफिकेशन होते हैं। एक इन्फिनेटिव, दूसरा जेरंड और तीसरा पार्टिसिपल। इन्फिनेटिव का देख लिया है कि वर्ब के पहले अगर टू लगता है, वर्ब जो we one होता है उसके पर टू लगता है तो उसे बोलते हैं इन्फिनेटिव। आप फुल इन्फिनेटिव, बेयर इन्फिनेटिव भी देख चुके हैं तो इसकी बात नहीं करेंगे। जेरंड में वर्ब में I N G लगा रहेगा तो कहेंगे जेरंड। देखिए वर्ब में जब I N G लगा रहेगा और वह जो I N G वाला होगा वर्ब उसे, और वो नाउन का काम करेगा एक सेंटेंस में। आप यह जानते हैं सेंटेंस में नाउन कहाँ कहाँ रहता है। सेंटेंस में नाउन सब्जेक्ट की जगह पे हो सकता है, ऑब्जेक्ट की जगह पे हो सकता है और कहीं भी हो सकता है। तो जेरंड क्या होगा, वर्ब में, वर्ब मतलब we one, we one में I N G लगा रहेगा और तो उसे जेरंड कहेंगे जब वह नाउन के रूप में काम करेगा सेंटेंस में। क्योंकि हम PARTICIPLES में भी जाएंगे तो PARTICIPLES में भी आपको जब बताऊंगा प्रेजेंट पार्टिसिपल तो वहां पे इसका मतलब है प्रेजेंट पार्टिसिपल में भी वर्ब में I N G लगा रहता है, लेकिन वो नाउन का काम नहीं करता है। तो आप ध्यान रखिएगा, मैं वहां भी बताने वाला हूं आपको, लेकिन अभी बस इतना ही कि जेरंड में वर्ब में I N G लगा रहेगा और यह जो जेरंड होगा नाउन का काम करेगा। देखिए walking is a good exercise, यहाँ वॉकिंग शुरू में ही है, सब्जेक्ट का काम कर रहा है तो ये नाउन का नाउन है। He likes reading, यहाँ ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, नाउन ही है। He is fond of hunting, यहाँ पे यह समथिंग एल्स है तो यह भी नाउन का ही है। What I don't like smoking, मैं जो पसंद नहीं करता हूँ वह स्मोकिंग है, तो यहाँ भी स्मोकिंग नाउन के रूप में आया हुआ है। तो और साथ में सब जो अंडरलाइन किया है आप देख रहे हैं कि सबका साथ वो we one के साथ लगा हुआ I N G, इसको we four भी कहेंगे आप। तो जो we four है वॉकिंग, रीडिंग, हंटिंग, स्मोकिंग, यह सब जेरंड है। तो ध्यान रहेगा आपको V one plus I N G यानी we four को हम कहते हैं जेरंड जब वो सेंटेंस में नाउन का काम करता है। आगे बढ़ता हूँ, यूज क्या है। यूजेज मतलब यूज, यूज ऑफ जेरंड। पहला यूज हो गया सब्जेक्ट के रूप में, मतलब सेंटेंस में वो सब्जेक्ट का काम करता है। सिंगिंग is hobby, तो यहाँ पे सिंगिंग सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट कैसे है, क्योंकि इसी के अनुसार हुआ है वर्ब। आपको बता चुका हूँ कि जेरंड हो चाहे इन्फिनेटिव हो, अगर सब्जेक्ट का काम करेगा तो वर्ब हमेशा सिंगुलर होता है। देखिए यहाँ पे is singular verb है। फिर क्वारलिंग किल्स पीस, यहाँ पे क्वारलिंग भी एक जेरंड है, सब्जेक्ट काम कर रहा है। लिविंग ऑफ ऑन आर्म, यहाँ ऑफ नहीं होगा, living on alms is not better than death, better than death. तो यहाँ पे भिक्षा पर जीवित रहना मृत्यु से बेहतर नहीं है। आर्म्स मतलब भिक्षा होता है। तो इस तरह से जितना अंडरलाइन देख रहे हैं आप, सिंगिंग, क्वारेलिंग चाहे लिविंग, ये सारा का सारा जेरंड है और यह सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग हुआ है एक सेंटेंस में। तो फर्स्ट यूज हो गया। सेकेंड यूज होगा ऑब्जेक्ट के रूप में, जिस तरह से इन्फिनिटिव का यूज हुआ था वैसे ही। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट की जगह पर रहेगा फ्लाइंग यहाँ पे है, इधर रीडिंग है, इधर क्राइंग है। ये सारे के सारे जेरंड ऑब्जेक्ट का काम कर रहे हैं और सेंटेंस में ऑब्जेक्ट की जगह पे है। तीसरा होता है कॉम्प्लीमेंट की जगह पे। कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? सब्जेक्ट की जगह पे भी नहीं, ऑब्जेक्ट की जगह पे भी नहीं, ये कहीं और रहेंगे, इनको कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। जैसे my hobbies, complement का हमने पढ़ लिया है अच्छा से, किसे कॉम्प्लीमेंट कहते हैं, लेकिन अभी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट छोड़कर जहां बच गया उसे कॉम्प्लीमेंट कहेंगे। अभी my hobby is exploring new places, यहाँ पे जो ये I N G लगा दिया है वर्ब में, एक्सप्लोर में, यह हो गया जेरंड और यह कॉम्प्लीमेंट है, यह ऑब्जेक्ट नहीं है। सीइंग is believing, देखना ही विश्वास करना है, तो यहाँ पे यह भी एक कॉम्प्लीमेंट है। I wish meeting her again, मैं उसे मिलने की फिर इच्छा करता हूँ, यह मीटिंग भी एक जेरंड है जो कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। तीन यूज तो हो गया। चौथा यूज यहाँ पे प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में। देखिए सेंटेंस में कोई सेंटेंस है, इसी को मान लेते हैं, इसी को मान लेते हैं, तो इसका सब्जेक्ट क्या होगा? वर्ब के पहले जो होता है सब्जेक्ट होता है और वर्ब के बाद जो होता है उसे ऑब्जेक्ट कहते हैं, अगर वो हुम और व्हाट का आंसर करता है। आपने देख लिया है ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वर्ब्स में कि, कि ऑब्जेक्ट किसे, मतलब कौन सा ट्रांजिटिव वर्ब होता है कौन सा इंट्रांजिटिव। तो ऑब्जेक्ट हमेशा ट्रांजिटिव वर्ब्स का होता है। अगर व्हाट का आंसर किया वर्ब ने चाहे हुम का, तो ट्रांजिटिव वर्ब होता है। तो he is fond of dancing, तो यहाँ पे किस चीज का फोन्ड है? डांस का, नृत्य करने का फोन्ड है। तो यहाँ पे क्या फोन्ड है, तो हम कह सकते हैं फोन्ड ऑफ डांसिंग को कह सकते हैं कि यह ऑब्जेक्ट का काम करेगा, हम्म पूरा का पूरा ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स को। तो यहाँ पे देखते हैं सब्जेक्ट के अनुसार, वर्ब के अनुसार इधर सब्जेक्ट किया, इधर ऑब्जेक्ट किया। तो वर्ब को सेंटर मानते हैं नॉर्मली, लेकिन प्रेपोजिशन रहेगा तो प्रेपोजिशन के पहले वाले को सब्जेक्ट कह सकते हैं, बाद वाले को ऑब्जेक्ट कह सकते हैं प्रेपोजिशन के पक्ष में। तो प्रेपोजिशन के बाद जो आता है उसे बोलते हैं प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में भी प्रयोग होता है जेरंड का। जैसा कि मैंने कहा कि यह ऐसे भी ऑब्जेक्ट है, फॉन्ड ऑफ डांसिंग ऑब्जेक्ट कहलाएगा पूरा का पूरा। तो डांसिंग आया है तो ऑब्जेक्ट के साथ आया है तो ऑब्जेक्ट कह सकते हैं। लेकिन अगर अगर थोड़ा और अच्छा से समझें तो कहेंगे कि यह प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। तो ये चौथा यूज हो गया प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट के लिए, मतलब जहां पे वर्ब प्लस I N G है उसके पहले प्रेपोजिशन हुआ। देखिए जेरंड है, यहाँ प्रेपोजिशन है, डांसिंग जेरंड है, यहाँ प्रेपोजिशन है, प्लेइंग जेरंड है, इधर फ्रॉम प्रेपोजिशन है। तो इस तरह से पूरा चार यूज हो गया जेरंड का। जेरंड और इन्फिनिटिव में थोड़ा थोड़ी समानता है। समानता यह है कि in some cases, some cases लिखा है यहाँ पे, सम नहीं लिखा है, सम केसेस लिखा है, सभी नहीं लिखा है, हाँ कुछ ही केसेस में का लिखा है। सम का मतलब कुछ ही। जहां पे जेरंड होता है वहां पे इन्फिनिटिव का भी प्रयोग हो जाता है। जैसे देखिए to walk is an exercise, walking is an exercise, यहाँ पे दोनों का हिंदी एक ही है, एक ही कलर से दिया है और दोनों आप देख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं आप। तो कुछ केसेस में हम इन्फिनिटिव जगह पर जेरंड और जेरंड की जगह पे इन्फिनिटिव का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए मैं सर्कल कर रहा हूं, ये सब उसी को रूल को फॉलो कर रहा है। तो यह दोनों में समानता है इन्फिनिटिव और जेरंड में। अब PARTICIPLES की बात करते हैं। PARTICIPLES में क्या होता है, we one के अंत में I N G होगा, चाहे D E D N E N T होगा। मतलब क्या होता है, वर्ब का जो थर्ड फॉर्म होता है वह we three और वर्ब का जो फोर्थ फॉर्म होता है वह आता है PARTICIPLES में। वर्ब का फोर्थ फॉर्म का मतलब अभी तो पढ़ा ना हमने जेरंड, जेरंड ये भी तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म ही है, मतलब वर्ब प्लस I N G है, V one plus I N G, और यहाँ पे I N G लिखा ही है, मतलब V one plus I N G. तो कैसे जेरंड यहाँ पे तो हो ही गया पहले, अब फिर हम कह रहे हैं कि इसे पार्टिसिपल भी बोलते हैं। तो हमने क्या पढ़ा था जेरंड में, यही पढ़ा था कि जब जेरंड होगा तो वो नाउन का काम करेगा सेंटेंस में, लेकिन यहाँ पे जो पार्टिसिपल होगा नाउन का काम नहीं करेगा, V plus I N G verb का काम करेगा, वर्ब का काम करेगा। देखिए कहीं देख लीजिएगा, वर्ब का काम करता है और दूसरा भी काम करता है, लेकिन वर्ब का भी काम करता है ये पार्टिसिपल वाला जो जेरंड है। तो क्या कहा हमने, देख लेंगे, एग्जाम्पल मिल जाएगा इसका, बहुत से एग्जाम्पल है। तो पार्टिसिपल में क्या पढ़ा कि वर्ब का फॉर्म जिसके अंत में I N G होता है और ये सब होता है D E D N E N T. जैसे हेट है तो हेट में हेटेड हो गया, देखिए डी हो गया। अब ऐसे ही जंप है, इसमें ई डी हो गया तो ई डी, ठीक है। बेंड का बेंट होता है, यहाँ पे टी होता है। तो ऐसे ही जो होता है, जो वर्ड थर्ड फॉर्म में उसका अंत वाला लेटर लिख दिया है, सब होता है तो कहते हैं। इससे इसके अतिरिक्त भी होता है, but most of the words में ऐसा ही होता है अंत में, इसलिए इतना को लिखा है। तो थर्ड फॉर्म वाले वर्ब, I N G वाले वर्ब को कहते हैं पार्टिसिपल। और ये पार्टिसिपल क्या करते हैं, मॉडिफाई करते हैं सेंटेंस को।
मॉडिफायर सेंटेंस में मॉडिफायर का काम करते हैं। जैसे मॉडिफायर कैसे, चाइल्ड है तो चाइल्ड के साथ बर्न्ट आ गया, मतलब कि जला हुआ बच्चा, तो ये चाइल्ड की विशेषता बता दे रहा है, इसको मॉडिफायर कहेंगे। पर्सन है तो एम्यूजिंग, मजाकिया पर्सन। कार है तो रनिंग, चलता चलती हुई कार, ये भी मॉडिफायर का काम कर रहा है। तो जब अंत में रहता है I N G चाहे यह सब, तो मॉडिफायर का काम करता है, तो बोलते हैं उसे हम पार्टिसिपल। पार्टिसिपल के काइंड्स क्लासिफिकेशन देखते हैं, तीन तरह का होता है, PRESENT PARTICIPLE, PAST PARTICIPLE और PERFECT PARTICIPLE. PRESENT PARTICIPLE क्या होता है, जो we four होता है उसे बोलते हैं PRESENT PARTICIPLE, we three को बोलते हैं PAST PARTICIPLE, और we three के साथ अगर शुरू में हम हैविंग को जोड़ देते हैं तो इसको बोलते हैं PERFECT PARTICIPLE. देखिए जरा, जब हम वर्ब का फॉर्म्स याद करते हैं ना, रन का याद करते हैं, मान लिया run, ran, run, running, runs. आपसे कोई पूछता है कि बताओ रन का PRESENT PARTICIPLE फॉर्म क्या है, तो आप क्या कहेंगे, we four कहेंगे ना। कोई बोलता है PAST PARTICIPLE फॉर्म क्या है, तो आप क्या कहेंगे, we three कहेंगे। तो कुछ नहीं सोचना है, जो we three होता है उसे कहते हैं PAST PARTICIPLE फॉर्म, जो we four होता है उसे बोलते हैं PRESENT PARTICIPLE फॉर्म। अब बचा एक PERFECT PARTICIPLE, तो we past participle के पहले अगर हम लगा देते हैं हैविंग तो हो जाता है वो PERFECT PARTICIPLE. किसी किसी बुक में दो ही फॉर्म दिया हुआ है, PRESENT PARTICIPLE और PAST PARTICIPLE. PERFECT PARTICIPLE नहीं दिया है, क्यों? क्योंकि PAST PARTICIPLE के अंतर्गत ही आ जाता है। लेकिन थोड़ा सा क्लियर करने के लिए तीसरा पार्ट भी मैंने लिखा, PAST PARTICIPLE के साथ अगर हैविंग लगा देंगे तो कहेंगे कि यह PERFECT PARTICIPLE है। कौन सा? PARTICIPLES का तीसरा भेद PERFECT PARTICIPLE है। तो इस तरह से हम अभी पढ़ रहे हैं PARTICIPLES और इसके नाउ इसके क्लासिफिकेशन तीन हो गया। और इसका यूज देखते हैं। तो जो PRESENT PARTICIPLE होता है, PRESENT PARTICIPLE मतलब we four, मतलब वर्ब में I N G, उसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो आप जरा देखिए, एक टेबल आ रहा है यहाँ पे आ गया। जब आप बनाते हैं प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस, चाहे पास्ट प्रोग्रेसिव टेंस, चाहे फ्यूचर प्रोग्रेसिव टेंस, चाहे परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस, चाहे perfect sorry present progressive tense, present perfect progressive tense, चाहे पास्ट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस, चाहे फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस, तो आप क्या यूज करते हैं, we four use करते हैं ना। देखिए यहाँ पे राम is running, माने राम दौड़ रहा है। तो क्या होता है, फ्यूचर सॉरी प्रेजेंट प्रोग्रेसिव, चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस, चाहे प्रेजेंट इम्परफेक्ट, तीन नाम देते हैं इसका। मैंने इसका नाम दिया है प्रेजेंट प्रोग्रेसिव। तीनों में से कोई एक कह सकते हैं, तीनों कह सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, subject is M R plus V four, यहाँ we four दिया ना, यही we four होता है प्रेजेंट पार्टिसिपल, और इसका यूज यही होता है प्रोग्रेसिव टेंसेस बनाने में। प्रोग्रेसिव टेंसेस का मतलब क्या हो गया, तीनों का प्रोग्रेसिव। यहाँ पे देखिए एक चेक, दो चेक, तीन चेक, साथ में परफेक्ट प्रोग्रेसिव भी बनाने में हम प्रयोग करते हैं। प्रोग्रेसिव है ना दोनों जगह पे, तो आप प्रोग्रेसिव के लिए इसका यूज करेंगे, परफेक्ट यहाँ का ध्यान नहीं देंगे। तो प्रोग्रेसिव क्योंकि आप जानते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस बनाना है तो आपको वर्ब में I N G लगाना ही पड़ता है, तो इसलिए इसलिए यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज देख लिया हमने। अब प्रेजेंट के बाद कौन सा पार्टिसिपल है, PAST PARTICIPLE. PAST PARTICIPLE से क्या करेंगे, परफेक्ट टेंसेस बनाएंगे। फिर वापस जाता हूं, देखिए यहाँ पे present perfect, past perfect, future perfect. आप इसका जानते हैं, he has eaten mangoes, हाँ he has eaten mangoes. तो यहाँ पे we three का प्रयोग हुआ है ना, यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। ऐसे ही हैड होता तो पास्ट परफेक्ट होता, ऐसे ही will have होता तो फ्यूचर परफेक्ट होता, लेकिन we three तो यहीं पे रहता। तो जो हमारा ये है पास्ट पार्टिसिपल है जिसे we three कहते हैं, उसका प्रयोग क्या करेंगे हम, परफेक्ट टेंसेस को बनाने के लिए करेंगे, जो कि प्रेजेंट परफेक्ट होगा, पास्ट परफेक्ट होगा, फ्यूचर परफेक्ट होगा। यही मैंने लिखा है कि पास्ट PARTICIPLES का यूज परफेक्ट टेंसेस को बनाने कर। देखिए इधर प्रेजेंट परफेक्ट, इधर पास्ट परफेक्ट, इधर फ्यूचर परफेक्ट, तीनों का उदाहरण दिया है। He has, नहीं नहीं सही है, he will have, मैं इधर परफेक्ट प्रोग्रेसिव कर रहा था, गलत था। हम क्या देख रहे हैं, पास्ट PARTICIPLES, तो तीनों तरह के परफेक्ट टेंसेस को बनाते हैं, present perfect, past perfect, future perfect. तीन नंबर यूज, इस नंबर तीन, जब सब्जेक्ट एक साथ सेंटेंस में एक साथ एक से अधिक कार्य करेगा, मोर देन वन वर्क, एक से अधिक कार्य करेगा, तब हम क्या करेंगे, पहले कार्य के साथ PRESENT PARTICIPLE का प्रयोग करेंगे। देखिए, opening the drawers he took out a gun. Drawers मतलब होता है दराजें। दराजें खोलते हुए उसने गन बाहर निकाला। तो दराजें खोलना और गन बाहर निकालना एक काम ऑलमोस्ट साथ साथ हो रहा है। ऑलमोस्ट इसलिए कि दराजे खोला, गन निकाला, बहुत ही फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड का डिफरेंस होता है। लेकिन पहला काम आपको पता चल सकता है, पहला काम दराजे खोलना है, ओपनिंग ड्रॉअर्स है, तो पहले काम के साथ हम यूज करेंगे PRESENT PARTICIPLE. देखिए दूसरा, seeing the police thieves ran away. Thieves ने पहले पुलिस देखा, तो पुलिस देखने का काम पहले हुआ, तो यहाँ पे आएगा PRESENT PARTICIPLE. ऐसे ही seeing the lion Muni ran away, lion देखते ही मुनि भाग गए, तो मुनि ने क्या किया, पहले लायन देखा, तो ये हो गया। केस नंबर फोर है, केस नंबर थ्री जैसा ही है, लेकिन पहला काम यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, पहला काम कंप्लीटली कंप्लीट हो गया है, पूरा दिखेगा आपको। तो जब कंप्लीट हो गया है तो परफेक्टली कंप्लीट हो गया है, सब अच्छा से हो गया है, तो PERFECT PARTICIPLE का प्रयोग करेंगे इसके साथ। देखिए, having worked hard he left he felt tired. कठिन परिश्रम करने के बाद उसे थकावट महसूस हुई। तो कठिन परिश्रम कर लिया तभी तो थकावट महसूस हुई। एक काम हो चुका है, मेहनत करने का काम, तब थकावट फील हो रही है। तो यहाँ पे हमने हैविंग वर्कड we three का प्रयोग कर दिया, जो कि आप जानते हैं हैविंग और we three को बोलते हैं PERFECT PARTICIPLE. दूसरा, having finished the work she went away went home, मतलब वह घर चली गई काम खत्म करके। तो काम पहले खत्म करी तभी घर गई, क्लियर है यहाँ पे। तो जो पहला काम है इसको करेंगे हम PERFECT PARTICIPLE के साथ, having finished the work she went home. इस फाइव है, इस फाइव में जो होता है PRESENT PARTICIPLE, PAST PARTICIPLE, इनका यूज इनका यूज करते हैं एडजेक्टिव के रूप में भी सेंटेंस में, मतलब एडजेक्टिव्स के भी काम करते हैं, जो करते हैं वो तो करते ही हैं, एडजेक्टिव्स के भी काम करते हैं। जैसे this is water, अगर लिख बोलते हैं खाली ड्रिंकिंग को हम बात नहीं करते हैं कुछ देर के लिए, this is water, तो सेंटेंस का मीनिंग है करेक्ट है, लेकिन हम वाटर में कैसा वाटर, ड्रिंकिंग वाटर, तो ये एडजेक्टिव हो गया वाटर के लिए। तो यहाँ पे जो यह ड्रिंकिंग है, जो ये PRESENT PARTICIPLE है, यह एडजेक्टिव का काम कर रहा है। क्या कहा, PRESENT PARTICIPLE एडजेक्टिव का काम करता है।
Past participle देखते हैं। Ramu is a drunken person, Ramu पियक्कर आदमी है। तो रामू is a person तो चलेगा, सही है। अब ड्रंकन पर्सन की विशेषता बतला रहा है, एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव क्या है? We three है। We three को क्या बोलते हैं? पास्ट पार्टिसिपल बोलते हैं, पास्ट पार्टिसिपल है। That was a boiled egg, यहाँ एग कैसा है? बॉइल्ड है, एग्स का बारे में बता रहा है और ये we three है, तो इसे बोलेंगे पास्ट पार्टिसिपल। तो इस तरह से जो PARTICIPLES होते हैं उनका यूज देख लिया। Thank you very much.